Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में jvaar-bhaata के बारे में जानेंगे कि इसकी उत्पत्ति कैसे होती है और ये कितने प्रकार के होते हैं। सो let us start. हम लोग जानते हैं कि पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमते हुए सूर्य के चक्कर लगाती रहती है। इसी तरह चंद्रमा भी पृथ्वी के चक्कर लगाती रहती है। चंद्रमा जब भी पृथ्वी के निकट आती है तो पृथ्वी को अपने गुरुत्वाकर्षण बल से अपनी ओर खींचती है, लेकिन इस खिंचाव का ठोस जमी पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता, लेकिन समुद्री जल में हलचल पैदा कर देता है। सूर्य तथा चंद्रमा की आकर्षण शक्तियों के कारण सागरीय जल के ऊपर उठने और गिरने की क्रिया को jvaar-bhaata कहते हैं। jvaar-bhaata की घटना केवल सागर पर ही लागू नहीं होती, बल्कि उन सभी चीज़ों पर लागू होती है जिन पर समय एवं स्थान के साथ परिवर्तनशील गुरुत्वीय बल लगता है। महान गणितज्ञ सर न्यूटन द्वारा प्रतिपादित गुरुत्वाकर्षण के नियम द्वारा किसी वस्तु का गुरुत्वाकर्षण उसकी मात्रा का समानुपाती तथा उसके दूरी के वर्ग का प्रतिलोमानुपाती होता है। ज्वार की उत्पत्ति में इस नियम का सही पालन होता है। पानी के ऊपर उठकर आगे बढ़ने को ज्वार कहते हैं तथा पानी के नीचे गिरकर पीछे लौटने को भाटा कहते हैं। पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्ति की क्रियाशीलता ही jvaar-bhaata की उत्पत्ति का प्रमुख कारण है। अब जानते हैं jvaar-bhaata कितने प्रकार के होते हैं। पृथ्वी, चंद्रमा तथा सूर्य की सापेक्ष स्थितियों में अंतर के कारण ज्वार के उत्पन्न बलों में विभिन्नता पाई जाती है। इनमें एकरूपता का अभाव पाया जाता है, अतः jvaar-bhaata विभिन्न प्रकार के होते हैं। पहला, दीर्घ ज्वार। जब सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा एक सरल रेखा में होते हैं तो इस स्थिति को Syzygy कहते हैं। ऐसी स्थिति Amavasya तथा Poornima को होती है। जब सूर्य तथा चंद्रमा दोनों पृथ्वी के एक ओर होते हैं तो उसे Yuti कहते हैं, और जब सूर्य तथा चंद्रमा के बीच में पृथ्वी की स्थिति होती है तो उसे Viuti कहते हैं। Yuti की स्थिति Amavasya तथा Viuti की स्थिति Poornima को होती है। ऐसी स्थिति में आकर्षण बल के साथ मिलकर कार्य करते हैं, जिस कारण उच्च ज्वार उत्पन्न होता है।
इस ज्वार की ऊंचाई सामान्य ज्वार से 20 परसेंट अधिक ऊँची होती है। इस तरह ज्वार महीने में दो बार Poornima तथा Amavasya को आते हैं। दीर्घ ज्वार के समय भाटा की नीचाई सर्वाधिक होती है। दूसरा लघु ज्वार। जब सूर्य, पृथ्वी तथा चंद्रमा समकोण की स्थिति में होते हैं तो उसे समकोणीय स्थिति कहते हैं। इस स्थिति में ज्वार उत्पन्न बल एक दूसरे के विपरीत कार्य करते हैं, जिस कारण सामान्य ज्वार से भी नीचा ज्वार आता है। इसे लघु ज्वार कहते हैं। तीसरा दैनिक ज्वार। किसी स्थान पर एक दिन में आने वाले एक ज्वार तथा एक भाटा को दैनिक jvaar-bhaata कहते हैं। इस तरह का ज्वार चंद्रमा के झुकाव के कारण होता है। चौथा अर्ध दैनिक ज्वार। किसी स्थान पर प्रत्येक दिन में दो बार आने वाले ज्वार को अर्ध दैनिक ज्वार कहते हैं। पांचवा मिश्रित ज्वार। किसी स्थान पर आने वाले असमान अर्ध दैनिक ज्वार को मिश्रित ज्वार कहते हैं। अगला है भूमध्य रेखीय ज्वार। जब चंद्रमा भूमध्य रेखा के ठीक ऊपर स्थित होता है, तब वहाँ उत्पन्न दोनों उच्च ज्वारों तथा दोनों निम्न ज्वारों की ऊंचाई में समानता पाई जाती है। इन ज्वारों को भूमध्य रेखीय ज्वार कहते हैं। और लास्ट है आयन वृत्तीय ज्वार। कर्क और मकर रेखाओं के निकट उत्पन्न असाधारण ऊंचाई वाले इन ज्वारों को आयन वृत्तीय ज्वार कहते हैं। अब जानते हैं कि jvaar-bhaata किस कारण आते हैं। जब पृथ्वी, चंद्रमा और सूर्य की पारस्परिक गुरुत्वाकर्षण शक्तियों क्रियाशीलता ही jvaar-bhaata की उत्पत्ति का प्रमुख कारण है। चंद्रमा का उत्पादक बल सूर्य की अपेक्षा दोगुना होता है, क्योंकि यह सूर्य की तुलना में पृथ्वी के अधिक निकट होता है। पृथ्वी पर प्रत्येक स्थान पर प्रतिदिन 12 घंटे 26 मिनट के बाद ज्वार तथा ज्वार के बाद 6 घंटे 13 मिनट बाद भाटा आता है। ज्वार प्रतिदिन दो बार आता है, एक बार चंद्रमा के आकर्षण से और दूसरी बार पृथ्वी के अपकेंद्रीय बल के कारण। लेकिन इंग्लैंड के दक्षिणी तट पर स्थित साउथेम्प्टन में ज्वार प्रतिदिन चार बार आते हैं। तो ये थी jvaar-bhaata से जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.